हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे पूर्व सैनिकों के लिए दोस्तों दो इंपॉर्टेंट अपडेट है और यहाँ पे हम दोस्तों बात करने जा रहे हैं जो सितंबर महीना है वो बहुत अच्छा महीना होने जा रहा है और इसमें बहुत सारे जो है पूर्व सैनिकों के लिए कुछ अच्छी खबरें हैं। सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों ये है कि एक तो आपका डीए है, डीए इस महीने जो है कंफर्म होने वाला है। कैबिनेट मीटिंग का जो सबको वेट है इस बार और ये इसी महीने कैबिनेट मीटिंग बुलाई गई है और नॉर्मली जो है सितंबर के जो है लास्ट वीक में या थर्ड वीक में जो है इसकी घोषणा हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं जो पूर्व सैनिक है उनके जो पेंशन है उसमें केंद्रीय कर्मचारी जिनकी की सैलरी है उनमें काफ़ी बढ़ोतरी होने वाली है। इसी के साथ साथ दोस्तों जो पीएलडी है उसके बारे में बात करेंगे कि पीएलडी के ऊपर क्या चल रहा है और इसी के साथ साथ दोस्तों जो पूर्व सैनिक हैं उनको जो है दोस्तों दो से लेकर अस्सी लाख तक का जो है लोन उसकी घोषणा की गई है। किस तरीके से दो से अस्सी, अस्सी लाख तक का लोन मिलेगा उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि दो डीए के अपडेट्स हैं। एक तो आपका यह है कि कैबिनेट मीटिंग में जो है अब मोहर लगने वाली है आपका जो डीए 53% है उसको लेकर, और एक बार उस पर मोहर लग जाती है तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपको जो है जो पेंशन है वो 53% के हिसाब से आएगी। हालांकि वो सितंबर महीने में मुश्किल है, वो डिपेंड करता है कि कब इसके ऊपर घोषणा होती है। अगर टाइमली इसके ऊपर अगर ऑर्डर जारी कर दिया जाता है तो, तो आपको जो है सितंबर में मिल सकती है, बट चांसेस कम है। लेकिन एक चीज़ कंफर्म हो चुकी है जो कि पीसीडीए की तरफ से कि OROP 3 का तीन महीने का जो एरियर का भुगतान है, और यही सेम चीज़ जो दोस्तों डीए में भी होने वाला है। डीए में भी एरियर मिलने वाला है क्योंकि उसमें भी जो है जुलाई से इम्प्लीमेंटेड है। OROP 3 भी एक जुलाई 2024 से इम्प्लीमेंटेड है। तो इन दोनों में एरियर का प्रावधान है, ये एरियर मिलेगा। सबसे पहला जो है वो है आपका जो OROP 3 है। OROP 3 की जो सारी फॉर्मेलिटीज़ हो चुकी हैं, पीसीडीए की तरफ से भी सारे टेबल्स आ चुके हैं। तो सितंबर महीना आपको बढ़ी हुई सैलरी, बढ़ी हुई पेंशन और इसके साथ साथ दोस्तों तीन महीने का एरियर का भुगतान ये कंफर्म हो चुका है। दूसरा अपडेट दोस्तों, अब जो है जुलाई के महंगाई के आंकड़े भी आ चुके हैं, जहां पे हम एक तरफ 53% की बात कर रहे हैं। अब जो नया आंकड़ा आ गया वो अब जो जुलाई का आंकड़ा आया है वो अब 54% हो गया है। ए आई सी पिन के आंकड़ों में देरी हो रही थी लेकिन अब आंकड़ा आ चुका है। अब करंट जो डीए है वो आपका जो है 54 परसेंट हो गया है। जो जुलाई में जो ए आई सी पिन के आंकड़े हैं वो 1.3 जो है पॉइंट्स में उसकी जो है बढ़ोतरी हुई है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों जिस तरीके से महंगाई दर या महंगाई भत्ता बढ़ रहा है, जनवरी से आपको एक बार फिर से जो है, क्योंकि अभी एक बार बढ़ चुका है, अभी हमारे पास अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर पाँच महीने का पूरा का पूरा डेटा है। और इसमें कहीं ना कहीं हमको फिर से वही जो पहले तीन से चार परसेंट का हर छः महीने में आप देखें जो ट्रेंड चल रहा है वो तीन से चार परसेंटेज का ही चल रहा है। तो इसमें भी जो आपको तीन से चार परसेंट का बेनिफिट मिलने वाला है। O R O P three जो है कंफर्म है कि सितंबर में आपको जो है बढ़ा हुआ पेंशन, तीन महीने का एरियर, और साथ ही साथ दोस्तों जिन लोगों को अभी तक कोरेंडम PPO नहीं जारी हुआ था उन सब का अब नया कोरेंडम PPO भी जारी हो जाएगा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ साथ दोस्तों एजीआई की तरफ से एक जो है बड़ा नोटिफिकेशन आया है और एजीआई जो है, जो आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस है, उसके थ्रू दोस्तों आप दो से लेकर अस्सी लाख रुपए तक का जो है बेनिफिट ले सकते हैं। और ये अलग-अलग चीज़ों के लिए आपको लोन मिलता है जिसका कि आप सब्सक्रिप्शन के बेस पे जो है इसका पेमेंट करते हैं। और इसका दोस्तों जो है बच्चों की पढ़ाई के लिए अगर हम बात करें, नया घर बना रहे हैं आप, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शंस के लिए कर रहे हैं, अगर आपको कोई मेडिकल की इमरजेंसी पड़ती है, ये सभी काम दोस्तों ऐसे हैं जिसका कि आप जो है डायरेक्ट इसमें जो है बेनिफिट ले सकते हैं। दोस्तों O R O P three की जो भुगतान तो ठीक है, टेबल भी जारी हो चुका है और मोर और लेस जो आपका भुगतान होगा उसको आप जो है एक बार टेबल से ज़रूर मैच करें, क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ है कि जो है O R O P three के रिविजन्स हुए हैं और बहुत सारे पेंशनर्स हैं, बहुत सारे पूर्व सैनिकों ने इसको मैच नहीं किया और मैच ना करने की वजह से कई लोगों की पेंशन जो रिवाइज़ है वो प्रॉपरली नहीं हो पाई, कम रेट पे हुई। और ये चीज़ें दोस्तों आगे चल के कई लोगों को छः सात साल लग जाते हैं और उसके बाद उनको पता चलता है कि भाई उनका जो रिवीजन था वो प्रॉपर नहीं हुआ है। इसीलिए डेटा वैलिडेशन प्लस जो पब्लिक डोमेन पे ये टेबल सेवन, टेबल एट जो भी जारी किया जा रहा है वो आपके लिए किया जा रहा है कि आप अपना रैंक, अपना कार्यकाल उसके हिसाब से आप चेक करें कि आपका कितना बन रहा है। और आपको फिर ये कंफर्म भी करना पड़ेगा जब आपका जो है O R O P three का जो है एरियर होता है, एरियर की भी पेमेंट आपने पहले करनी है और इसी के साथ साथ दोस्तों जो आपका रिवाइज्ड पेंशन है उसकी भी पेमेंट करनी है, जिससे कि जब आपको इस महीने भुगतान होगा तो एटलीस्ट आप क्लियर रहेंगे कि आपको जो भुगतान हुआ है वो एग्जैक्ट हुआ है, जितना होना था उतना ही हुआ है।
दोस्तों, अब क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस आए हैं जहाँ पे लोगों को जो है सर्कुलर 560 का जो 568 का जो एरियर है वो आज की डेट में मिल रहा है। यानी कि लोगों को 16 से 17 साल लग गए इस चीज़ को पता करने में कि उनकी पेमेंट कम, उनकी जो है पेंशन कम फिक्स हुई थी। तो ये चीज़ अब आगे ना हो। आजकल आप दोस्तों देख सकते हैं सोशल मीडिया का दौर है, जागरूकता बहुत ज़रूरी है और जो भी आपको पेमेंट हो रहा है उसको आपको एक बार ज़रूर चेक करना है। हर पेमेंट की एक पे स्लिप जारी होती है जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि किस चीज़ की आपको पेमेंट हुई है। तो दोस्तों, ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, pensioners के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.